बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, आज हम लोग chapter number 12 aldehydes and ketones के कन्वर्जन से रिलेटेड क्वेश्चन के साथ यहाँ पर आए हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है हमारे पास, how would you bring about the following conversions. Total 12 parts इसके दिए गए हैं। 6 पार्ट्स मैं इस लेक्चर में पार्ट नंबर 1 में करूँगी और 6 जो है वो नेक्स्ट पार्ट में हम लोग करेंगे, ताकि जो है वो वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी ना हो जाए। सबसे पहले जो कन्वर्जन यहाँ पर दी गई है वो acetone into tertiary butyl alcohol. अब देखें, जैसे ही हमारे पास टर्शरी ब्यूटाइल अल्कोहल का हम लोगों को सुनते हैं तो हमारे जहन में फ़ौरन क्लिक करना चाहिए कि primary, secondary and tertiary alcohols तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट देता है हम लोगों को। किसके साथ रिएक्शन से देता है? जब प्राइमरी अल्कोहल हम लोगों ने बनाना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, फॉर्मल्डिहाइड यूज़ करते हैं, स्पेसिफिकली फॉर्मल्डिहाइड। जब सेकेंडरी अल्कोहल बनाना होता है तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का रिएक्शन फॉर्मल्डिहाइड के अलावा किसी और aldehyde according to carbon numbers किया जाता है। और जब हम लोगों ने क्या बनाना होता है, टर्शरी अल्कोहल बनाना होता है, तो स्टूडेंट्स उस टाइम पे हम लोगों को क्या करना पड़ता है, कीटोन लेना पड़ता है, कीटोन का रिएक्शन करवाना पड़ता है हम लोगों को ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से। तो यहाँ पर हमारे पास देखें एसीटोन, एसीटोन एक कीटोन ही है। ये हमारे पास क्या है, एसीटोन का स्ट्रक्चर है। अब हमने इसको कन्वर्ट करना है किसमें, टर्शरी ब्यूटाइल अल्कोहल। टर्शरी क्या होता है, जब कार्बन के साथ डायरेक्टली 3 कार्बन्स और यानी कि फंक्शनल ग्रुप, यहाँ पर अल्कोहल ओ एच फंक्शनल ग्रुप है, उसके साथ वाला कार्बन डायरेक्टली 3 कार्बन से लगा हुआ है, तो ये टर्शरी है, ठीक। और ब्यूटाइल क्योंकि ये 1 2 3 4 4 कार्बन है टोटल। तो ये हमारे पास एक कीटोन को हमने कन्वर्ट करना है किसमें, अल्कोहल में। कीटोन को कन्वर्ट करना है हमने एक टर्शरी अल्कोहल में। तो यहाँ पर की रिएक्शन जो मैं कहती हूँ हमेशा हम लोगों को देख लेना चाहिए कि इसमें की रिएक्शन क्या है, इसमें नोट पॉइंट क्या है, वो यही है कि हम लोगों ने टर्शरी अल्कोहल बनाना है। तो टर्शरी अल्कोहल के लिए ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का रिएक्शन होता है विद एल्डिहाइड और कीटोन, ठीक। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट यहाँ पर क्या है, की पॉइंट है। अब हम लोगों को हमें पता है कि जब एसीटोन क्या करता है, जो कि एक कीटोन है। इसका रिएक्शन हम लोग करवाते हैं किसके साथ? ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट यहाँ पर कौन सा लिया जाएगा? देखिए वन टू थ्री, थ्री कार्बन पहले ही है, एक और कार्बन हमें चाहिए तो हम मिथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड ले लेंगे, ठीक है। उसके बाद इसकी एसिड हाइड्रोलिसिस करवाई जाती है, तो हमारे पास क्या बन जाता है, एक टर्शरी अल्कोहल बन जाएगा ये। तो ये बन गया हमारे पास टर्शरी ब्यूटाइल अल्कोहल। ये हमारे पास क्या है, टर्शरी ब्यूटाइल ग्रुप है। तो ये हमारे पास फर्स्ट कन्वर्जन थी, ठीक है। अब हम लोग मूव करते हैं सेकंड कन्वर्जन की तरफ। सेकंड पार्ट है हमारे पास कन्वर्जन का प्रोपानल, यानी कि एक एल्डिहाइड को हमने कन्वर्ट करना है वन प्रोपानोल यानी कि अल्कोहल में कन्वर्ट करना है। प्रोपानल थ्री कार्बन वाला हमारे पास एल्डिहाइड होता है, C H three C H two C double bond O H, ठीक है। इसको कन्वर्ट करना है हम लोगों ने प्रोपानोल में, ये, ठीक। तो फिर हमारे पास नोटवर्दी जो पॉइंट है वो ये है कि एक फंक्शनल ग्रुप जो हो रहा है वो दूसरे फंक्शनल ग्रुप में कन्वर्ट होता है। तो हम लोग देखें जी एल्डिहाइड कन्वर्ट हो रहा है किसमें, अल्कोहल में। बैकवर्ड हमारे पास क्या फ्लो है, यानी कि रिडक्शन यहाँ पर हम लोग इस्तेमाल करेंगे। और तो हमें पता है कि जो एल्डिहाइड्स हैं जब वो रिड्यूस होते हैं तो वो क्या देते हैं, अल्कोहल देते हैं। और जो हमारे पास अगर Ketones होंगे तो जब वो रिड्यूस होते हैं तो वो हमारे पास सेकेंडरी अल्कोहल देते हैं, ठीक है। तो ये प्राइमरी अल्कोहल है वन प्रोपानोल। प्राइमरी अल्कोहल यानी कि ओ एच ग्रुप के साथ वाला जो कार्बन है वो डायरेक्टली एक कार्बन के साथ अटैच हो तो वो प्राइमरी अल्कोहल है। तो सिंपल हमारे पास यहाँ पर कौन सा फ्लो होगा, रिडक्शन फ्लो है। हम रिड्यूसिंग एजेंट यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड। ये जो होता है ये अल्कोहल तक इसको लेके जाएगा। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड बहुत अच्छा किस्म का रिड्यूसिंग एजेंट है।
ये हमारे पास क्या है, इसका रिडक्शन फ्लो है। ठीक है, सिंपल सा हमारे पास ये क्या था, कन्वर्जन है। थर्ड पार्ट है हमारे पास propanone into two propanol. Propanone हमारे पास क्या है, एक कीटोन है, C H three C double bond O C H three, acetone भी इसको बोलते हैं। इसको हमने कन्वर्ट करना है टू प्रोपानोल। अब टू प्रोपानोल का मतलब ये है कि ये हमारे पास एक सेकेंडरी अल्कोहल है। ठीक है, तो एक कीटोन हमने वो वर्दी पॉइंट ढूंढना होता है जो हमें हेल्प करता है कन्वर्जन में। तो वो ये देख लें कि ये एक कीटोन है और ये हमारे पास एक सेकेंडरी अल्कोहल है। अभी जो लास्ट कन्वर्जन हमने की थी उसमें हमारे पास क्या था कि एल्डिहाइड जो था वो प्राइमरी अल्कोहल में कन्वर्ट हो रहा था। यहाँ पर हमारे पास क्या है, कीटोन जो है वो सेकेंडरी अल्कोहल में कन्वर्ट करना है हमने। तो मैंने अभी बताया था कि हमारे पास जो प्राइमरी अल्कोहल्स होते हैं वो Aldehydes की रिडक्शन से बनते हैं और जो सेकेंडरी अल्कोहल्स होते हैं ये रिडक्शन फ्लो है, और सेकेंडरी अल्कोहल जो होते हैं वो Ketones की रिडक्शन से बनते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर आप लोगों ने क्या है, सिंपल एक रिडक्शन किया है, फ्लो है हमारे पास। जो रिड्यूसिंग एजेंट है वो वही स्ट्रॉन्ग किस्म का रिड्यूसिंग एजेंट इस्तेमाल होगा, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड। स्टूडेंट्स इसके अलावा हमारे पास क्या है, प्लाटिनम, पैलेडियम, हाइड्रोजन की मौजूदगी में भी इस्तेमाल हो सकते हैं हाई टेम्परेचर पे, लेकिन ये हमारे पास बेस्ट ऑप्शन होती है। ठीक है, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड जब रिड्यूस करेगा किसको, एक कीटोन को, तो सेकेंडरी अल्कोहल प्रोड्यूस होता है, टू प्रोपानोल। फिर मैं आपको बता दूं एक दफ़ा कि Aldehydes की हमेशा रिडक्शन से प्राइमरी अल्कोहल बनते हैं और Ketones की रिडक्शन से हमेशा सेकेंडरी अल्कोहल प्रोड्यूस होते हैं। तो ये एक इम्पोर्टेंट कन्वर्जन है। फोर्थ हमारे पास जो कन्वर्जन यहाँ पर गिवन है वो है मिथानल इनटू इथेनल। मिथानल हमारे पास क्या होता है, पहला मेंबर है एल्डिहाइड का, एक कार्बन वाला, उसको कन्वर्ट करना है हम लोगों ने टू कार्बन वाले एल्डिहाइड में।
ठीक है स्टूडेंट, तो सबसे पहले तो आप ये देखें कि हमारे पास जो है वो की रिएक्शंस फॉर कन्वर्जन क्या हैं जो हम लोगों को यहाँ पर ढूंढने हैं। देखिए एल्डिहाइड एल्डिहाइड में ही कन्वर्ट हो रहा है, लेकिन हमारे पास यहाँ पर जो एल्डिहाइड है वो वन कार्बन है, यहाँ पर जो एल्डिहाइड है वो टू कार्बन है। कार्बन चेन डबल हो रही है, तो वुर्ट्ज़ रिएक्शन यहाँ पर क्या होगा, की रिएक्शन होगा। अब वुर्ट्ज़ रिएक्शन की तरफ मूव करने के लिए हमें पता है कि हम लोगों को अल्काइल हैलाइड चाहिए होता है, अल्काइल हैलाइड वुर्ट्ज़ रिएक्शन देते हैं। जी, मिथानल, मिथानल को पहले हम लोगों ने कन्वर्ट करना है किसमें, अल्काइल हैलाइड की तरफ लेके जाना है ताकि वुर्ट्ज़ रिएक्शन बने। अल्काइल हैलाइड बनाने के लिए हमारे पास अल्कोहल होना ज़रूरी है क्योंकि अल्कोहल को हम लोग अल्काइल हैलाइड में इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, फॉर्मेल्डिहाइड की करवा लेंगे रिडक्शन। रिडक्शन के लिए हमारे पास रिड्यूसिंग एजेंट रिडक्शन फ्लो यहाँ पर इस्तेमाल होगा, सोडियम बोरोहाइड्राइड या फिर लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ये बेस्ट रिएजेंट है रिडक्शन के लिए। तो इससे हमारे पास बन जाएगा एक कार्बन वाला अल्कोहल। अल्कोहल से हमने अल्काइल हैलाइड बनाना है, तो हम क्या करेंगे, एक्वस के ओ एच, सॉरी हम लोगों ने अल्काइल हैलाइड बनाना है, तो हम लोग इसका बेस्ट थायोनाइल क्लोराइड के साथ इसकी क्लोरिनेशन करवा लेंगे। क्लोरिनेटिंग एजेंट है थायोनाइल क्लोराइड, तो हमारे पास ये पिरिडीन की मौजूदगी में होता है, तो हमारे पास मिथाइल क्लोराइड बन जाएगा। बन गया मिथाइल क्लोराइड। अब हम वुर्ट्ज़ रिएक्शन करवा लेंगे। हम लोग दो मोल लेंगे मिथाइल क्लोराइड के, दो मोल ही ले लेंगे सोडियम के, ईथर की मौजूदगी में ये रिएक्शन होता है। ठीक है, तो हमारे पास बन जाएगा ईथेन। जी, कार्बन चेन हो चुकी है डबल। अब हम लोगों ने इथेन से मूव करना है टूवर्ड प्रोडक्ट, यानी कि हमने बनाना है दो कार्बन वाला एल्डिहाइड। तो ये नोट करें कि ये एक ऑक्सीडेशन फ्लो है। ठीक है, एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन अल्कोहल में ऑक्सीडाइज होते हैं और अल्कोहल जो होते हैं वो फर्दर ऑक्सीडाइज होते हैं किसमें, एल्डिहाइड्स में। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अब हम लोग यहाँ क्या करवा लेंगे, हम इसकी ऑक्सीडेशन करवाएं अगर, तो अल, जो अल्केन्स होते हैं वो ऑक्सीडेशन फ्लो में हमने पढ़ा है copper at high temperature 400 degree centigrade हमारे पास क्या होता है, टेम्परेचर होता है 200 एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे। तो हमारे पास क्या बन जाएगा, इथाइल अल्कोहल बन गया। ये जो इथाइल अल्कोहल है इसकी क्या करवा लें, ऑक्सीडेशन करवाएं। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट अब ज़रा ध्यान से हम लोगों को इस्तेमाल करना होगा। हम लोगों को ऐसा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इस्तेमाल करना है जो एल्डिहाइड तक ऑक्सीडेशन करवाए और फिर रिएक्शन को ख़त्म करवा दे। तो उसके लिए हमारे पास अल्कोहल को एल्डिहाइड में कन्वर्ट करने के लिए बड़ा अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है anhydrous chromium oxide, C R O three. ये क्या करता है, ये अल्कोहल्स को एल्डिहाइड तक ऑक्सीडाइज करता है और उसके बाद रिएक्शन ख़त्म कर देता है। तो ये हमारे पास क्या था, मीथेनल टू इथेनल कन्वर्जन होगी हमारे पास। ठीक है, इस तरीके से हम लोग इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। फिफ्थ हमारे पास जो कन्वर्जन है वो इथेनल इनटू प्रोपानोन है। इथेनल हमारे पास क्या है, एक एल्डिहाइड है, C H three C double bond O H. इसको हमने कन्वर्ट करना है प्रोपानोन में, जो कि क्या है, कीटोन है। एल्डिहाइड को कन्वर्ट करना है हमने किसमें, कीटोन में। अभी हम लोग थोड़ी देर पहले ये बात डिस्कस कर रहे थे कि हमारे पास कीटोन जो है वो ऑक्सीडाइजिंग प्रोडक्ट है किसका, सेकेंडरी अल्कोहल का। किसका, सेकेंडरी अल्कोहल का। तो इसका मतलब है हमारे पास सेकेंडरी अल्कोहल होगा तो कीटोन बनेगा, एसीटोन बनेगा। हमें बनाना है सेकेंडरी अल्कोहल, किसी तरह से हमें इस एसिड एल्डिहाइड को लेके जाना है सेकेंडरी अल्कोहल में। अब सेकेंडरी अल्कोहल, सेकेंडरी अल्कोहल के लिए हमारे पास की रिएक्शन होता है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ। जब हमारे पास फॉर्मेल्डिहाइड के अलावा कोई भी एल्डिहाइड रिएक्शन करता है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से, तो हमारे पास एक सेकेंडरी अल्कोहल बनता है। तो की रिएक्शन आ गया हमारे हाथ में। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग करवा देते हैं इथेनल का रिएक्शन किसके साथ, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ। ये दो कार्बन वाला क्या है, ठीक है, एक और कार्बन वाला मिथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड इस्तेमाल कर लूँगी मैं ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। ठीक है, तो फिर इसकी हम लोग एसिड हाइड्रोलिसिस भी करवाते हैं, जिससे हमारे पास बन जाएगा एक सेकेंडरी अल्कोहल। सेकेंडरी अल्कोहल बड़ा इजी आगे। सेकेंडरी अल्कोहल के आगे से हम लोग क्या करवा देते हैं, ऑक्सीडेशन करवा देते हैं, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन के लिए हमारे पास यहाँ पर कौन सा रिएजेंट इस्तेमाल होगा, कोई भी स्ट्रॉन्ग किस्म का आप लोग इस्तेमाल कर लें रिएजेंट, क्योंकि जो Ketones हैं वो वैसे ही क्या होते हैं, फर्दर रेजिस्ट करते हैं फॉर फर्दर ऑक्सीडेशन के लिए। तो आप यहाँ पर potassium dichromate K two C R two O seven, ये एसिडिफाइड होता है, एसिडिक कंडीशन में इस्तेमाल होता है। तो ये हमारे पास एक सेकेंडरी अल्कोहल कन्वर्ट हो जाएगा कीटोन में, यानी कि एसीटोन में। इसका नाम क्या है, ये प्रोपानोन बन गया, इसका दूसरा नाम है एसीटोन। और ये था हमारे पास क्या, इथेनॉल, और इसका कॉमन नाम होता है एसिड एल्डिहाइड। तो ये हमारे पास तरीकाकार होगा क्या, कन्वर्जन का, इथेनॉल इनटू प्रोपानोल। अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट सिक्स कन्वर्जन की जानिब। सिक्स्थ कन्वर्जन है इथेनॉल इनटू टू प्रोपानोल, ठीक है। ये part1 की लास्ट कन्वर्जन हम लोग करने लगे। इथेनॉल एक एल्डिहाइड है हमारे पास, 2 कार्बन वाला एल्डिहाइड है, इसको हमने कन्वर्ट करना है अल्कोहल में, ठीक है। ये हमारे पास एल्डिहाइड है और ये मेरे पास सेकेंडरी अल्कोहल है। तो फिर वही बात है कि हमने सेकेंडरी अल्कोहल बनाना है, हमारे फ़ौरन क्लिक होना चाहिए कि सेकेंडरी अल्कोहल तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट दे देते हैं। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का रिएक्शन किससे करवाया जाए, फॉर्मेल्डिहाइड के अलावा किसी और एल्डिहाइड से करवाएं तो हमारे पास क्या बनता है, सेकेंडरी अल्कोहल बनता है। तो यहाँ पर तो जो रिएक्टेंट दिया हुआ है वो भी हमारे पास एक एल्डिहाइड ही है। तो रिएक्शन कन्वर्जन इंतहाई आसान है हमारे पास, ठीक है। हमने डायरेक्ट जो यहाँ पर रिएक्टेंट दिया हुआ है उसका रिएक्शन करवा देना है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ, मिथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड, ठीक है। 2 कार्बन वाला एल्डिहाइड है, तीसरा कार्बन यहाँ से आ जाएगा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से। एसिड हाइड्रोलिसिस करवाते हैं हम लोग, तो हमारे पास क्या बन जाएगा, एक सेकेंडरी अल्कोहल।
ठीक, तो ये हमारे पास कन्वर्ट हो गया क्या, इथेनॉल इनटू टू प्रोपानोल, जो कि एक सेकेंडरी अल्कोहल है। ये तो ये हमारे पास फर्स्ट सिक्स कन्वर्जन्स कंप्लीट हो गई हैं। सेकंड पार्ट में हम लोग इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट सिक्स कन्वर्जन्स को देखेंगे। स्टूडेंट्स अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। और मैं आपको एक और बात बताती जाऊँ कि जो ट्रिक्स की मेरी वीडियोस हैं ऑर्गेनिक कन्वर्जन के ट्रिक्स से रिलेटेड पूरी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप उसको सर्च करके वो लाजमी देखें। उसको देखने से आप लोगों को ये कन्वर्जन्स करने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह पाक हम सब का हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।